नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में एक risk free no loss option strategy बताने वाला हूं जिसका प्रॉफिटेबिलिटी जो है काफी ज्यादा है और Accuracy भी काफी ज्यादा है। ये आपको एक ही दिन में बहुत ही अच्छा रिटर्न्स देने वाला है और ज़्यादा टाइम के लिए आपको जो है आपके capital को लॉक करके नहीं रखना है, मार्जिन में फुल वीक या मंथ के लिए भी नहीं रखना है। इस strategy में इस ट्रेड को आपको लेना है वेडनेसडे को तीन बजे निफ्टी की वीकली एक्सपायरी में। लेग्स बता देता हूं आपको, पहले आपको सेल करना है one lot put option weekly में एट द मनी पे, फिर आपको बाय करना है one lot put option next weekly expiry में एट द मनी पे। अभी कुछ एडजस्टमेंट मैं आपको बता देता हूं। पहले तो आपको ब्रेक इवेंट्स नोट करना है। नोट करने के बाद अगर नेक्स्ट डे एक्सपायरी के दिन जो होता है, क्योंकि आप, आप जो है निफ्टी का एक्सपायरी थर्सडे होता है तो वेडनेसडे को आप तीन बजे इस ट्रेड को ले रहे हो, तो नेक्स्ट डे अगर एक्सपायरी के दिन मार्केट जो है ब्रेक इवन ब्रीच करता है या ब्रेक इवन के पास आता है तो आपको ये एडजस्टमेंट करना है। आपको सेल करना है one lot put option weekly में जो ब्रेक इवन का स्ट्राइक प्राइस है वहां पे, और फिर आपको बाय करना है one lot put option next weekly में ब्रेक इवन का जो स्ट्राइक प्राइस है वहां पे ही सेम स्ट्राइक प्राइस में। तो ये आपको तभी करना है अगर आपका ब्रेक इवन ब्रीच हो जाता है। तो अगर ये एडजस्टमेंट करने के बाद भी आपका ब्रेक इवन ब्रीच होता है, ब्रेक इवन जो पोजीशन में है ये एडजस्टमेंट करने के बाद जो नया ब्रेक इवन आता है वहां पे आप स्टॉप लॉस लीजिए और ट्रेड से निकल जाइए। अगर मार्केट रेंज के अंदर रहता है, सेकेंड सिनेरियो हो गया, आप प्रॉफिट में रहोगे और आप कोई भी जगह पे आपके कंफर्ट के हिसाब से आप प्रॉफिट बुक कर सकते हो। तो अगर मार्केट रेंज में रहता है और अगर आप इस ट्रेड को नो लॉस ट्रेड बनाना चाहते हो तो आपको वेट करना है ढाई बजे तक एक्सपायरी के दिन, और ढाई बजते ही आपको ये लेग्स अप्लाई करना है। पहले तो आपको क्लोज करना है जो बाई लेग आपने लिया था पॉइंट नंबर टू में, और फिर आपको बाई करना है one lot put option weekly expiry का जो एक्सपायरी हो रहा है उसका 50 पॉइंट्स इनसाइड द मनी जाके फ्रॉम द सोल्ड वीकली जो आपने पुट ऑप्शन लिया था। तो पॉइंट नंबर वन पे जो आपने पुट ऑप्शन सेल किया था तो उससे 50 पॉइंट्स इनसाइड द मनी जाके आपको वन लॉट बाई कर लेना है। तो ये सिंपल आपका strategy है। तो यहाँ पे आपको ध्यान देना होगा इस पूरे strategy में आपकी जब मर्जी हो, जब आप कंफर्टेबल फील हो, आप जो है प्रॉफिट ले सकते हो। वहीं पे लॉस की बात करूं, जैसे ही ब्रेक इवन आता है आपको जो है स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस लगा के यहां से निकलना है। तो अभी चलते हैं स्टॉक मॉक पे और इसको हम लोग डिप्लॉय करके दिखा देते हैं आपको। तो यहाँ पे बैक टेस्टिंग करते हैं, जो लेटेस्ट वाला जो एक्सपायरी है वो देख लेते हैं। तो ट्वेंटी जून का एक्सपायरी देख लेते हैं। तो नाइनटीन्थ को हम लोग इस ट्रेड को लेंगे तीन बजे। तो तीन बजे यहाँ पे ट्वेंटी जून की एक्सपायरी में सिलेक्ट कर लिया। यहाँ पे at the money put option one lot sell कर देता हूँ और नेक्स्ट वीक में जाके मैं at the money put option जो है बाई कर देता हूँ। तो ऐसा कुछ आपका जो है strategy बन गया है। एस्टिमेटेड मार्जिन अराउंड ट्वेंटी थाउजेंड है, जो कि काफ़ी कम है इस strategy के लिए।
तो यहाँ पे जो है हम लोग बैक टेस्टिंग शुरू करते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो आप प्रॉफिटेबल में हो शुरू से ही। यहाँ पे आपको 2.6 परसेंट की प्रॉफिट मिल रहा है, 2.7, 3.5, साढ़े बारह तक एक बजे आपको 3.2 परसेंट की प्रॉफिट मिल रहा है। आप चाहो तो यहाँ पे कहीं पे भी निकल सकते हो। दो बजे आपको 3.3 परसेंट की प्रॉफिट मिल रहा है और ढाई बजे आपको 3.6 परसेंट की प्रॉफिट मिल रहा है। तो आप चाहो तो यहाँ से निकल सकते हो। अगर आपको इसको नो लॉस बनाना है तो आपको क्या करना है, आपको जो बाई लेके उसको क्लोज कर देना है और जो आपका सेल लेके उससे 50 पॉइंट्स इनसाइड जाके आपको बाई करना है वन लॉट। तो 23,550 आपका सेल लेंगे तो 23,600 आप में आपको वन लॉट बाई करना है। जैसे आप करते हो तो आपका जो स्ट्रैटेजी है वो एक नो लॉस स्ट्रैटेजी बन जाता है। तो यहाँ पे इससे पहले वाला एक्सपायरी भी देख लेते हैं, थर्टीन जून का एक्सपायरी। तो 12 तारीख को हम लोग यहाँ पे तीन बजे आ जाते हैं। तीन बजे हम लोग स्पॉट प्राइस में जो है वन लॉट सेल कर देते हैं और नेक्स्ट वीक में बाई कर लेते हैं। ऐसा कुछ आपका स्ट्रैटेजी बन जाता है। फिर मैं इसका बैक टेस्टिंग शुरू करता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हो हमें यहाँ पे आराम से बैक टेस्टिंग करना है। लगभग बारह बज चुका है और आपको थ्री परसेंट प्रॉफिट यहाँ पे मिल गया है ऑलरेडी। साढ़े बारह बजे एक बजे आप देख सकते हो थ्री पॉइंट थ्री परसेंट की प्रॉफिट मिल रहा है। दो बजे तक आपको लगभग थ्री पॉइंट टू परसेंट की प्रॉफिट मिल रहा है। तो यहाँ पे जो है ढाई बज चुका है। ढाई बजे आप चाहो तो यहाँ पे निकल सकते हो थ्री पॉइंट नाइन परसेंट की प्रॉफिट लेके, या फिर आप जो है इसको नो लॉस बना सकते हो। कैसे बनाओगे तो बाई जो, जो लेग है उसको आपको क्लोज कर देना है और जहाँ पे आपने सेल किया था उससे 50 पॉइंट्स इनसाइड द मनी, यानी 23,350 में आपने सेल किया था तो 23,400 की पुट ऑप्शन आपको बाई कर लेना है। जैसे आप बाई करते हो आपका पूरा स्ट्रैटेजी जो है वो नो लॉस बन जाता है। तो आशा करता हूँ ये स्ट्रैटेजी आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपको इससे भी बढ़िया Premium Strategies जानना है जो कि वर्किंग पीपल के लिए बहुत ही बढ़िया है तो आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए व्हाट्सएप नंबर पे। तो इस वीडियो को हम लोग यहीं पे करते हैं खत्म।